साउथ अफ्रीका में टीम इंडिया के साथ हुई बेईमानी। बीच मैदान पर ही अंपायर ने सरेआम की बेईमानी। भारतीय टीम को आया गुस्सा, फिर दिखाई औकात। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच जोहानिसबर्ग में टी ट्वेंटी सीरीज का तीसरा और अंतिम मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में पहले खेलते हुए टीम इंडिया ने 201 रन का बड़ा स्कोर खड़ा किया। जवाब में मेजबान टीम की बुरी हालत देखने को मिली। नौवें ओवर में जब जडेजा खुद गेंदबाजी कर रहे थे, तब अंपायर ने मांगने पर भी उन्हें डीआरएस नहीं दिया, जबकि सामने वाले बल्लेबाज डेविड मिलर साफ आउट लग रहे थे। अगर क्रिकेट की दुनिया में देखें तो यह पहला ऐसा मौका नहीं होता है। अक्सर टेक्निकल इश्यू के कारण डीआरएस नहीं मौजूद रहता है। इसी कारण जब पारी का नौवां ओवर चल रहा था, यह देखने को मिला। गेंदबाजी कर रहे थे कप्तान रविंद्र जडेजा और चौथी गेंद पर डेविड मिलर बीट हुए। गेंद उनके बल्ले का बाहरी किनारा लेते हुए विकेटकीपर जीतेश शर्मा के हाथों में गई। भारतीय टीम श्योर थी कि बाहरी किनारा लगा है, लेकिन फील्ड अंपायर ने उसे आउट नहीं दिया। टेक्निकल फॉल्ट के कारण डीआरएस मौजूद नहीं था। इसी कारण जब कप्तान जडेजा ने अंपायर से पूछा तो उन्हें डीआरएस के लिए मना कर दिया। वैसे ऐसे केस में अक्सर अंपायर पहले से ही कप्तान को बता देता है, लेकिन शायद यहां फील्ड अंपायर ने जडेजा को इस बात की जानकारी नहीं दी थी। इसी कारण रविंद्र जडेजा नाराज दिखे। वहीं हेड कोच राहुल द्रविड़ भी बाउंड्री पर फोर्थ अंपायर के साथ इस पर चर्चा करते दिखे। यही कारण था कि इसको लेकर सोशल मीडिया पर नया डिबेट शुरू हो गया है। सोशल मीडिया पर लोगों ने क्रिकेट साउथ अफ्रीका को घेरा, साथ ही इस पर बेईमानी जैसे सुर भी उठने लगे।